साथियों नमस्कार। साथियों आप सभी का मेरे YouTube channel DPM academy पर स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर, यहाँ आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि the tokenomics of the crypto unit blockchain. यहाँ पर आज हम WCRU की फुल इंफॉर्मेशन आप लोगों के बीच में पेश करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को, तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आपको इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। साथियों ये अपडेट्स निकालने में बहुत काफ़ी मेहनत करना पड़ती है और आप लोग जो कमेंट में लिखते हैं तो वो कहीं ना कहीं मेरे मनोबल को वो तोड़ते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पर मनोबल को तोड़ना नहीं है, मनोबल को बढ़ाना है। साथियों आप कुछ भी बोलते रहिए, हमें इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। हाँ, लेकिन यहाँ जो भी आपको अपडेट्स दी जाती है वो जेन्युइन, आप यहाँ पर मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि जो जेन्युइन इन्फॉर्मेशन होती है वही आपसे हम साझा करते हैं साथियों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि लिखा है the crypto unit blockchain is based on the E O S I O source code and user the only decentralize consensus algorithm capable of meeting the performance needs of blockchain application delegates proof of stake D P O S. यानी हम इसको थोड़ा सा हिंदी में अनुवाद करें तो क्रिप्टो यूनिट जो हमारा blockchain है वो कैसा है, वो ई ओ एस आई ओ स्रोत कोड पर आधारित है साथियों, और केवल विकेंद्रीकृत जो हमारा डिसेंट्रलाइज है वो है विकेंद्रीकृत सर्वसम्मा संपत सर्वसम्मति एल्गोरिथम का उपयोग करता है जो blockchain अनुप्रयोगों की प्रदर्शन आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम है। तो delegate proof of stake DPoS। तो दोस्तों यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे कि जो हमारा blockchain बेस्ड जो हमारा टोकनोमाइज है वो दो प्रकार से यहाँ पर काम करता है। पहला है हमारा EOS, यानी ये, ये एल्गोरिथम का उपयोग करता है, और दूसरा हमारा जो है वो है DPoS। तो इस तरीके का हमारा जो प्रोसेस है वो इसमें दिया हुआ है। अब according to this algorithm blockchain token holders can choose block producer through an Incessant vote and anyone can decide to participate in block production and get the right to produce the number of blocks por proportional to the number of votes received relative to all other producer receiving a reward with UNTB blockchain token. तो यहाँ पर बताया गया है कि जो हमारा एल्गो एल्गोरिथम के अनुसार जो blockchain टोकन धारक जो है वो लगातार वोट के माध्यम से ब्लॉक उत्पादों को को, को चुन सकते हैं और कोई भी ब्लॉक उत्पादन में भाग लेने का निर्णय ले सकता है और प्राप्त करने वाले सभी उत्पादों को सापेक्ष प्राप्त वोटों की संख्या के अनुपात में ब्लॉक की संख्या का उत्पादन करने का अधिकार प्राप्त कर सकता है। UNTB जो हमारा टोकन है वो blockchain टोकन के साथ है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि अपना जो U N T B, C R U, C R U और बहुत जल्द आपको यहाँ पर WCRU देखने को मिलेगा blockchain पर। तो ये हमारे नेटवर्क को संचालन बनाए रखने के लिए ब्लॉक उत्पादों या नेटवर्क नोड्स के धारकों के बीच है दोस्तों। और जो हमारा ये 17 दिसंबर 2021 से क्रिप्टो यूनिट blockchain का विकास अगले चरण में चला गया है और साथ ही UNTB token उत्सर्जन के वितरण का अनुपात बदल रहा है मेरे दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो हमारे cru या WCRU या जो untb के जो स्टेक धारक हैं वो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे चालीस परसेंट, फिर चालीस, बीस, इस तरीके से आप यहाँ पर ब्लॉक प्रमुख उत्पादों को अपने हिसाब से यहाँ पर वो कर सकते हैं। क्रिप्टो यूनिट इंक फंड के खाते में बीस परसेंट तकनीकी लेन देन परियोजनाओं, विकास, अनुदान आदि के लिए निर्माता हैं। अब यहाँ त-, यहाँ पर बात आती है how to become a producer, निर्माता कैसे बने। तो by the way the competition for producer is already taking place right now and will last until February ten two thousand twenty. There are only ten free place left to get into the top इक्कीस। Therefore if you are a specialist capable.
of securing block bandwidth and increasing the value of crypto unit network in various ways. तो वैसे निर्माताओं के लिए प्रतियोगिता अभी हो रही है और 10 फरवरी 2022 तक चलेगी। शीर्ष 21 में आने के लिए केवल 10 खाली स्थान बचे हैं, इसलिए यदि आप एक विशेषज्ञ हैं जो ब्लॉक बैंडविड्थ हासिल करने में सक्षम हैं और क्रिप्टो यूनिट नेटवर्क के मूल्य को विभिन्न तरीके से बढ़ाना, या हो सकता है कि आप पहले से ही ई ओ एस I O पर आधारित अन्य नेटवर्क में एक ब्लॉक निर्माता हैं, तो आपके पास समुदाय द्वारा चुने गए चुने जाने का हर मौका है। तो दोस्तों, यहाँ हम थोड़ा सा blockchain और यूजी पे के बारे में हम बात कर रहे थे। तो यहाँ पर आप समझ चुके होंगे कि जो हमारा क्रिप्टो यूनिट blockchain है वो किस तरीके से यहाँ काम करने वाला है। साथियों, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।